तैयारी फर्स्ट एड बॉक्स है।
हाँ, कितना ज्यादा सूज गया।
हम्म। हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सभी? सभी को बहुत बहुत शुभ हो आज का दिन और सभी स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें, ऐसी कामना करते हैं Manushri vlogs की तरफ से आप सभी के लिए। और मैं आपको ये फ्लावर इसलिए दिखा रही हूँ, देखना जितने पत्ते नहीं हैं उतने फूल हैं यहाँ पर, चाहे वो छोटे हों, सदाबहार वाले हों या फिर गुल्हड़ वाले हों, ये सभी देखिएगा आप। और कैसे झूम रहे हैं ये, इनको भी अच्छा लग रहा है कि हमारी वीडियो बन रही है। आप देख रहे हैं कितने खुश हो रहे हैं ये कि हमारी वीडियो बन रही है, भाई Manushri vlogs पर जाने वाली है। तो इसलिए सभी लोग लाइक कर दें, शेयर कर दें एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ओके, बहुत बहुत थैंक यू. आप सभी एक बात बताइएगा कि किस किस से ये मिक्सी का जो जार होता है वो खुल जाता है और फिर दोबारा से जब हम इसको यूज़ करते हैं तो डर लगता है ना, हाथ कांपने लगते हैं ना। मैं भी मैं ये बनाना शेक बना रही हूँ ना, तो मुझे डर लग रहा है क्योंकि मुझसे एक दो बार ये खुल गया है चटनी बनाते समय। किस किस के साथ ऐसा होता है कमेंट करके ज़रूर बताना। और फ्रेंड्स, आज ये मैं चाय पत्ती उबाल रही हूँ, इसमें दो लौंग भी डाली हैं मैंने। किस लिए उबाल रही हूँ मैं? मैं ये चाय बनाने के लिए ही उबाल रही हूँ। ये मैं उबाल रही हूँ अपनी मेहंदी घोलने के लिए। कौन कौन ऐसा करता है कि ये मेहंदी के पैकेट है मेरे और इनको मैं खोल करके एक कांच वाले बाउल में लूँगी और उसमें फिर मैं चाय की पत्ती का पानी जो बना रही हूँ उसको उसके साथ में घोलूँगी। उसको सादे पानी से नहीं, कांच के ही बाउल में घोलूँगी, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि अगर लोहे का हो तो बहुत अच्छा, लोहे का ना हो तो कांच के में डालें इसको, स्टील वाले में नहीं डालें, ऐसा कहा जाता है, माना जाता है। और मैं ऐसा ही करती हूँ। कौन कौन ऐसा करता है प्लीज़ बताना। और मैंने ये मेहंदी इसमें निकाल ली है, दोनों पैकेट घोल लिए हैं। ज़्यादा लंबे भी बाल नहीं हैं मेरे और ज़्यादा कम भी नहीं हैं, मेरे बाल मीडियम है मतलब, तो मेरे लिए ये दो पैकेट लग जाते हैं। इन दोनों पैकेटों को घोलने के बाद मैं इसको आज यूज़ करने वाली हूँ। ये मेरी हो गई है चाय तैयार, ये मैंने छान ली है। ये जो पानी है इसी पानी को मैं यूज़ करने वाली हूँ उसको घोलने के लिए, मेहंदी को घोलने के लिए, सादे पानी में नहीं। और, और बाकी कोई भी चीज़ मैंने इसमें ऐड नहीं की है। अगर आप चाहें तो ऐड कर सकते हैं अपनी इच्छा के अनुसार, लेकिन मैं ऐड नहीं करती हूँ। मैं तो सिर्फ यही ऐड करती हूँ इसी पानी से। इसमें लौंग है और चाय की पत्ती है, इससे कलर बहुत अच्छा आता है, एकदम ब्राउन ब्राउन से हो जाते हैं बाल। ब्लैक नहीं करने हैं जिसको, तो ब्राउन करने हैं, मेहंदी लगानी है तो ये मेहंदी नुकसान भी नहीं करती है, शूट कर जाती है। ज़्यादातर बालों में ही शूट कर जाती है, ज़्यादातर लोगों को शूट कर जाती है, ये मैंने ऐसा देखा है। अब मेरी मेहंदी लगाने की हो गई है तैयारी शुरू। और ये देखिएगा आप, अपने बाल लहरा के आपको दिखा रही हूँ और उधर एलबी भी चल रही है।
ये मेहंदी का घोल मैंने लगभग दो तीन घंटे के लिए भिगो के रख दिया था और उसके बाद मैं इसको यूज़ कर रही हूँ ताकि अच्छे से कलर चढ़ जाए इसका और ये काफ़ी अच्छा रहता है। और मैं इसको ना ग्लव्स पहन के नहीं लगाती हूँ, ऐसे ही हाथ से लगाती हूँ ताकि जड़ों तक चली जाए। अगर ग्लव्स पहन के लगाते हैं ना तो जड़ों तक नहीं जाती है, इससे जड़ों तक चली जाती है। मैंने ऐसा देखा है, फील किया है। एक दो बार मैंने ग्लव्स पहन के लगाई है ना तो वो जड़ों तक नहीं जाती है, ऊपर ऊपर रह जाती है। ये बिल्कुल जड़ों तक चली जाती है। ऐसे मांग मांग करके लगाई है मैंने तो बहुत ही अच्छे से लग गई है। और आर्यन मेरी मजाक भी बना रहा था कि मम्मी एलबी भी कर रही हैं और मेहंदी भी लगा रही हैं साथ में।
सो फ्रेंड्स आज मैं जा रही हूँ स्कूल बट मैं यूनिफॉर्म पहन कर नहीं जा रही हूँ। मैं अपने जैसे घर के कपड़े होते हैं उन्हें ही पहन के जा रही हूँ। और ये देखिए बैग मेरा पूरा भरा हुआ है और बहुत भारी भारी भी लग रहा है। ओके सो मैं आज मैं स्कूल जा रही हूँ बट आप सोच रहे होंगे यूनिफॉर्म पहन कर नहीं जा रही हूँ मैं बट ऐसे जा रही हूँ बट स्कूल तो ज़रूर जा रही हूँ।
तो कॉपियाँ चेक कराने के लिए?
हाँ कॉपी चेक करानी है।
कॉपियाँ चेक कराने जा रहे हो?
हम्म।
ओके तो फिर चलो ओके बाय।
चलो। Bye bye bye.
और अब गेट पर आ गए हैं डिलीवरी देने के लिए सिलेंडर की एक भैया। तो ये देखिए अब महंगाई कितनी हो गई है, कितनी महंगाई हो चुकी है इस समय पर कि हर एक चीज़ के डबल नहीं ट्रिपल रेट हो चुके हैं। मैं इस प्लेटफॉर्म पर नहीं बता सकती कि सिलेंडर कितने का दिया है उन्होंने, क्योंकि कहीं किसी हिसाब से मिल रहा है, कहीं किसी हिसाब से मिल रहा है, लेकिन महंगाई बहुत बढ़ गई है। और ये भी एक सिरदर्दी है क्योंकि बिना सिलेंडर के बताइए रसोई में कोई काम नहीं बनेगा। और वो कह रहे थे कि ये तो दिन ब दिन बढ़ती ही जानी है, ना कि कम होनी है। बहुत महंगाई बढ़ती जा रही है कि हर पंद्रह दिन में बीस दिन में प्राइस ऊपर ही चले जाते हैं। ये हमारे बेटे राजा का जन्मदिन है, वेदांत का। ये उसके बर्थडे की छोटी सी क्लिप है, ये थोड़ी लेट आई है। उसका बर्थडे था सत्रह अगस्त को। आप सभी अपना आशीर्वाद दीजिएगा और ज़रूर दीजिएगा, ठीक है। कमेंट ज़रूर कीजिएगा और बहुत सारी शुभकामनाएं दीजिएगा। थोड़ा लेट हो गया है लेकिन आप देख सकते हैं कितना खुश है वो और जन्मदिन की उसको बहुत सारी शुभकामनाएं, ढेर सारी शुभकामनाएं वेदांत को। हैप्पी बर्थडे बेटा। ये देखो इस लड़के ने लगा ली चोट, ये बाहर खेलने गया था, ये खेलने के नाम पे देखो, ये देखो आप, बता कैसे लगी है, खेलते हुए लगी है मस्ती खोरी में, पैर में देख कितनी सूजन आ रही है पैर पे, देख।
पैर मुड़ गया।
अब पट्टी काटी जा रही है, ट्रीटमेंट शुरू हो गया है। वॉलिनी का कर लिया है स्प्रे, इस पे कितना सूज गया है, ये चमक आ रही है, मोदू निकल गया, मोदू ऊपर को ये। अब पट्टी की हो रही तैयारी फर्स्ट एड बॉक्स से।
हाँ कितना ज़्यादा सूज गया।
हम्म आज ही खोलनी पड़ी है पट्टी, नहीं तो खोलनी नहीं पड़ी थी अब तक।
कैसे बांधेगा? किसी स्टूल पे रख पैर को। पैर को।
कब तो बाँध देंगे। डॉक्टर साहब ने पहले ट्रीटमेंट अपना खुद का ही कर लिया है।
<laughs> ये खुद ही डॉक्टर बन रहा है अभी पहले खुद को ही लगा लिया है इसने।
पहले ट्राई अपने ऊपर मारा है।
हम्म।
लाइक करो फॉलो करो।
ये ये।
चोट को। मोच को मोच को लाइक करो फॉलो करो।